हेलो एवरीवन, ग्रीटिंग्स डियर, कैसे हैं बेटा आप सब? I hope you are all is well. तो आपकी वर्कशीट है बेटा शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की वर्कशीट नंबर है आपकी ये थर्टी सिक्स और ये है बेटा आपकी सेवन्थ क्लास की जो है सामाजिक विज्ञान इतिहास की आपकी वर्कशीट है। विद्यार्थी को जो है अपना नाम, अपने कक्षा अध्यापक का नाम लिखना है। वर्कशीट रहेगी ये हमारी बाईस फरवरी 2021 की वर्कशीट। वर्कशीट शुरू करने से पहले बेटा नीचे एक जो है रेड बटन में सब्सक्राइब बटन दिया गया है, आप प्लीज़ उसे प्रेस करें ताकि आपको आने वाले नोटिफिकेशन वर्कशीट टाइम से मिलती रहे। तो ये वर्कशीट जो है बेटा आपके पाठ ईश्वर से अनुराग से ली गई है। तो चलिए बेटा पढ़ते हैं। प्यारे बच्चों, तेरहवीं सदी के बाद उत्तरी भारत में भक्ति आंदोलन की एक नई लहर आई। यह एक ऐसा युग था जब इस्लाम, हिंदू धर्म, सूफी मत, भक्ति की विभिन्न धाराओं ने और नाथपंथियों, सिद्धों और योगियों ने परस्पर एक दूसरे को प्रभावित किया। इनमें से कुछ के बारे में आज हम जानेंगे। तो देखिए बेटा किसके बारे में जानेंगे हम आज तुलसीदास, सूरदास, रविदास, दादू दयाल और मीराबाई के बारे में जानेंगे। तो सबसे पहले देखिए, सबसे पहले है बेटा तुलसीदास। क्या है? तुलसीदास। तुलसीदास जो है, तुलसीदास ने ईश्वर के को राम के रूप में धारण किया। ठीक है, उनकी प्रसिद्ध रचना कौन है? रामचरितमानस, जो कि किसमें लिखी गई है? अवधी भाषा में लिखी गई है। इससे इनके भक्ति भाव एवं साहित्यिक कृतियों दोनों की अभिव्यक्ति होती है। ठीक है, अभी तो हमने पढ़ लिया है तुलसीदास के विषय में। अब हम पढ़ेंगे बेटा सूरदास। सूरदास देखिए ये रही पिक्चर सूरदास जी की। सूरदास जी जो श्री कृष्ण के अनन्य भक्त थे, उनकी रचनाएं सूरसागर, सूरसारावली और साहित्य लहरी में संग्रहित हैं। इनसे इनके भक्ति भाव की अभिव्यक्ति होती है। ठीक है बेटा, अब हम आगे पढ़ते हैं रविदास जी के बारे में। रविदास जी भारत के एक महान संत, दर्शन शास्त्री, कवि, समाज सुधारक और ईश्वर के अनुयायी थे। वो निर्गुण संप्रदाय और संत परंपरा के व्यक्ति थे। ठीक है, अब हम पढ़ेंगे बेटा दादू दयाल के विषय में। दादू दयाल कौन थे? दादू दयाल जो है शाखा के प्रमुख संत कवि थे। दादू के नाम से दादू पंथ चल पड़ा। ये अत्यधिक दयालु थे, इस कारण इनका नाम दादू दयाल पड़ गया। इन्होंने शब्द और साखी लिखी। इनकी प्रमुख रचना प्रेम भावपूर्ण है। ठीक है, आगे देखते हैं मीराबाई। मीराबाई जो है, मीराबाई एक राजपूत कन्या थी। ये रही मीराबाई की तस्वीर। इनका विवाह मेवाड़ के राजसी घराने में हुआ था। वे कृष्ण के प्रति समर्पित थी। उनके भजनों में भक्ति भाव की अभिव्यक्ति होती है। ठीक है, आगे देखते हैं बेटा वर्कशीट के बेस पर देखिए दिए गए हैं चित प्रश्नोत्तर। सबसे पहला है रामचरितमानस की रचना खालिस्तान भाषा में है। तो किस भाषा में है? हम लिखेंगे बेटा अवधि। कौन सी भाषा में है? अवधि भाषा में। मीराबाई खालिस्तान के प्रति समर्पित थी। किसके प्रति थी बेटा? कृष्ण के प्रति। हम यहाँ लिखेंगे कृष्ण के प्रति। मीराबाई कृष्ण के प्रति समर्पित थी। इसके बाद शब्द और साखी द्वारा खालिस्तान द्वारा लिखे थे। किसके द्वारा? हम यहाँ पर लिखेंगे दादू दयाल। किसके द्वारा बेटा? दादू दयाल के द्वारा। इसके बाद सूरदास की रचनाओं को खालिस्तान और खालिस्तान और खालिस्तान में संग्रहित करते हैं। तो किसमें बेटा? हम यहाँ पर लिखेंगे सुरसागर, सुरसारावली और साहित्य लहरी। हम एक में लिखेंगे सुरसागर, सुरसारावली और साहित्य लहरी। ये जो है आपके जो है हम फोर में ब्लैंक स्पेस फोर में हम इसको ऐड करेंगे। इसके बाद देखिए बेटा आगे है गतिविधि। गतिविधि दी गई है कि ऐसे संत, कई संत कवि हैं जिनके नामों का उल्लेख इस अध्याय में नहीं किया गया है, इस अध्याय में किया गया है, लेकिन उनके नाम को अध्याय में शामिल नहीं किया गया है। उस भाषा के बारे में और अधिक जानकारी प्राप्त कीजिए जिसमें उन्होंने लिखा है कि क्या उनकी रचनाएं गाई गई थी और उनकी रचना क्या थी। तो हम यहाँ पर लिखेंगे बेटा, देखिए हम यहाँ पर सुंदरदास जी के बारे में लिखेंगे कि छः वर्ष की आयु में ही दादू के शिष्य हो गए थे। वह फारसी भाषा बहुत अच्छी तरह से जानते थे। निर्गुण संत कवियों में सुंदरदास जी सर्वाधिक सर्व सुशिक्षित थे। सुशिक्षित होने के कारण उनकी कविता कलात्मकता से युक्त और भाषा परिमार्जित है। सुंदरदास ने कविता और सवैये भी रचे हैं। उनके सर्वाधिक प्रसिद्ध ग्रंथ कौन सा है बेटा? सुंदर विलास। ठीक है बेटा, यहाँ पर होती है आपकी वर्कशीट कंप्लीट। आई होप आपको समझ में आ गई होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू बेटा, थैंक्स फॉर वॉचिंग।